तो हेलो दोस्तों फिर से मिल रहे हैं आज हम एक अगले वीडियो में इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप किस तरीके से जो है अपने पैसर बचा सकते हैं अपनी एड प्रमोशन में आइड प्रमोशन की यानि आप समझी रहे होंगी कि अगर आप भी बिजनेस ओन करते हैं या आपका यूट्यूब चैनल फर एक्जामपल या कोई भी वेबसाइट आपको ओन करते हैं आप उस चीज को अपने प्रमोट करना चाहते हैं और आपको ये बात बता है कि प्रमोट करना इंस्टाग्राम पर प्रमोशन करना या जो सबसे बेसिक हमारा मैटड होता है गूगल प्रमोशन गूगल अद्वर्ट के तूर आपने रिसेंटी देखा भी होगा कि काई टाइम से गूगल अडबर्ट जो है अपना एक अड़ चला रहा है जिसमें अगर आप अपनी आप अगर मतलब विदिन वन मन्थ 2,000 का अगर स्पेंड करते हैं तो उसमें गूगल आपको 2,000 का क्रेडिट अमांट देखा आपके गूगल अडवर्ट्स की अकाउंट में तो आप लोग में से कईयों को यार ये डाउप होगा किया ये पैसे कैसे मिलते हैं तो यार दोसर मैंने पर्सनली इसको यूस किया तो आपको दिखाने वालों कि क्या इसका सीन है चलो आगे शुरू करते हैं सबसे पहले हम जो है गूगल एडवर्ट्स का जो है अपन कर लिंग अपना अकाउंट की क्या है जो यह जो जो फर्स्ट पूप्शन आता है यहा पे गूगल सर्च में इसको क्लिक कर लेना है जैसा कि मैंने कहा था कि गूगल जो यह एड चला रहा है यह तो आपको प्लियर कट देख रहा है तो यह क्या है, कैसे amount credit होता है, क्या यह cash back है, क्या हम पैसे खची नहीं करने पड़ेंगे, तो यह सारी चीज़ेंगे बात करेंगे इस वीडियो में, तो आपको जो है, जिस भी account में use करना है, जो अनसा भी gmail account में use करना है, उसके थूँ यह sign in कर लेना आपको, यहां में click कर अगर आपका अकाउंट नहीं है, तो आपका अकाउंट नहीं है, तो आपके क्लिक करेंगे, इस अगर आपके साइन लेगा, जिसको अगर आप अपने Google Adwords के अकाउंट में जब पेमेंट करते टाइम, अड करेंगे पर्रमोशन कोड को तब आपको इस offer का benefit मिलेगा चलो अब हम sign in करते हैं और देखते हैं with proof किया रिये amount क्या है कैसे हमें credit रोगा आपको जाए अड़वर्ड अकाउंट्स इस तरीके से ओपन हो जाता दोस्तों यहां पे जो है tools and settings में आपको जाना है उसके बाद आपको बिलिंग summary में तो नहीं बढ़ यहां आपको promotions में जाना है फिर आपका जो promotion है आपे देखो दिखा रहा है get up to 2000 credit वाला जो आपने पुमो कोड लगा था Samira यह पुमो कोड था मैंने यह जो है चिपका दिया यहां पर यह देखो ठीक है और यह जो credit हो रहा था आपके यहां पर promotion वाले section में credit हुआ है अलग से और जो आप खुद amount add करते है Google account में वो आप summary में जाके चेक कर सकते है कि आपका जो आपने खुद amount add करा है वो कहां पर है तो यहां पर यह जो आपको है amount add करके जो है आपको within one month जो आपको 2000 है वो spend करने पड़ता है अपने add में अगर एक मेने से जादा हो जाता है तो आपको यह offer का benefit नहीं होगा तो आपको समझ आ गया होगा कि यार यह सही में credit होता है और यह flat 2000 का amount credit नहीं है यह up to 2000 का credit है आपको minimum 2000 आपने add में लगाने ही पड़ेंगे otherwise आप this eligible ही नहीं होगा तो आपको qualify नहीं करेंगे तो आपको promotion code लगाना पड़ता है उसके बाद within one month जो है आपको minimum 2000 spend करने पड़ेंगे तो यह तीन चीज़ आपको ध्याम रखनी है और आपको गूगल फ्री में amount credit कर दे तो आपको फ्री में आपको spend करना पड़ेंगे तो जो कईो का डाउट है कि हमें spend करना पड़ेगा नहीं क्या सीन है, cashback है या क्या है तो आपको आपके डाउट ही जो है इसमें clear हो गया बाकी जो है Google Ads में Ads कैसे रेंग करते हैं या बाकी Facebook Ads, Instagram Ads इसमें कैसे रेंग करते हैं इसके रिगार्डिंग आपको कोई भी डाउट है इसमें मैं अलग से एक dedicated video को बनाऊँ तो आप कमेंट करके मुझे बता से आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज यार सब्स्राइब करो, शेयर करो तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में नए ओफर के साथ